बाज़ार की सबसे महँगी Peanut कुरकुरी क्रिस्पी आप इसे इसी तरीके से घर पे बना सकते हैं, ट्रेवलिंग में ले जा सकते हैं, लंबे सफ़र तक इसे स्टोर करके रख सकते हैं। बहुत ही स्वादिष्ट बनती है, क्रिस्पी करारी बनती है। अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक से सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। चलिए इसे बना लेते हैं। बनाने के लिए हमने दो कप भर के यहाँ पे Peanut ले लिया है, जिसको मूँगफली बोलते हैं, सींग भी बोलते हैं। तो यहाँ पे हमने क्वांटिटी में दो कप लिया है और ये नॉर्मली market में जो मिलता है वही Peanut है। तो एक लीटर पानी में हमें एक चम्मच भर के डाल देना है नमक। नमक अच्छे से पहले गर्म होने देते हैं पानी को और इसे मेल्ट होने देते हैं। जब नमक अच्छे से मेल्ट हो जाएगा और पानी अच्छे से गर्म हो जाएँगे ना, इसके बाद इसमें डालना है Peanut, यानी कि मूँगफली, जिसे सेंग भी बोलते हैं। तो यहाँ पे हमने दो कप क्वांटिटी में सेंग लिया है। इसको डालेंगे और इसे हमें तीन से चार मिनट तक अच्छे से बॉईल करना है। मूंगफली यानी कि Peanut आपका कैसे बॉईल हो गया आपको चेक करना होगा। तो ऐसे तो आपको पता नहीं चलेगा, लेकिन देखेंगे ना जैसे धीरे धीरे ये पकते जाएँगे ना, बिल्कुल कलर चेंज हो जाएगा इस तरीके से। और ये देखिए Peanut हमारे अच्छे से पक गए हैं और इसमें का पानी जो होता है ना बिल्कुल चेंज हो गया है इस तरीके से। और Peanut जो है ये सफ़ेद होने लगता है हल्का हल्का। तो बस आपके Peanut जो है ना अच्छे से पक चुके हैं। तो घड़ी के को देख के अगर आप तीन मिनट तक बॉईल करेंगे ना तो तीन मिनट इसके लिए परफेक्ट है, यानी कि बहुत है। तो बस हमने Peanut को अच्छे से पका लिया है। अब इसे इस तरीके से निकाल लेंगे और एक किचन टॉवल या फिर कोई भी टॉवल ले जो ड्राई हो उसके ऊपर हमें फैला लेना है। ये काम आपको पंखे के नीचे करना है। हमें इसे बहुत ज़्यादा सुखाना नहीं है, सिर्फ इतना सुखाएँ कि जब आप इसे हाथों में पकड़ें तो आपके हाथों में पानी ना लगे, बस इतना ही हमें सुखाना है। यानी कि तब तक आप इसे फैला दीजिए एक तरफ साइड में और ये हल्का सा ठंडा होते रहे। इधर आप कढ़ाई में रख लीजिए नमक। यहाँ पे एक कप भर के हमने नॉर्मली नमक लिया है। ये नमक वही है जो हम रेगुलर बेसिस में खाने में यूज़ करते हैं। तो जब तक ये नमक गर्म होता है ना तब तक आपका Peanut आराम से सूख जाएगा, बस उतने ही टाइम के लिए हमें सुखाना है। तो हमने यहाँ नमक को जो है रख दिया है गैस पे, गैस को एकदम मीडियम पे रखा है। और जब नमक अच्छे से गर्म हो जाए ना, सारे Peanut को हमें इसी नमक में डाल देना है। और बस हमें इस तरीके से पहले तो मिला लेना है नमक में। और नमक अच्छे से गर्म है तो जो Peanut है ना वो पहले नमक को पकड़ लेता है, क्योंकि हल्की सी मॉइस्चर रह जाती है Peanut में, यानी कि मूंगफली में। तो हमें इसे तब तक भुनना है ना जब धीरे धीरे इसे चलाते रहेंगे तो देखेंगे तो पहले नमक एकदम चिपक जाते हैं मूंगफली में, लेकिन धीरे धीरे इसी तरीके से अगर आप कंटिन्यू चलाते रहेंगे तो जो नमक है वो बिल्कुल छोड़ देगा और आपके जो मूंगफली है यानी सेंग है ना वो इस तरीके से हो जाएँगे। तो देखिए नमक बिल्कुल नहीं पकड़ा है और ये अच्छे से ड्राई हो गए हैं। और सेंग को हमें कम से कम 20 मिनट तक या 15 मिनट तक गैस को स्लो करके मध्यम आंच पर धीरे धीरे हमें भूनते रहना है, तभी आपका जो सेंग है वो क्रंच लाएगा और खाने में बिल्कुल market जैसा लगेगा। हमने इसे तीन से चार मिनट इस तरीके से अच्छे से चलाया है और देखिए जो नमक है अच्छे से क्लीन हो गया है। और जब 20 मिनट हो जाए तो इसे एक बार चेक कर लें। अगर आपको ऐसा लगे कि सेंग हमारे जो हैं अच्छे से हो गए हैं, एक बार इस तरीके से मसल लें, इसके छिलका ऊपर से निकल जाए या फिर आप इसे खा के भी चेक कर सकते हैं। तब जाके इस तरीके से पहले झड़ना ले लीजिए जो नमक को झाड़ दे और हमारे जो सेंग है उसको अलग कर दे। तो इस तरीके से आप market जैसा Peanut घर पे बना सकते हैं। गैस में याद दिला दूँ, अगर आपको मेरी आज की जरा भी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक से सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। ये Peanut बिल्कुल market जैसी है, आप इसे एक बार बना के महीनों महीनों स्टोर करके रख सकते हैं। आप चाहे तो इसे ट्रेवलिंग में ले जा सकते हैं, ट्रेवलिंग के लिए एकदम परफेक्ट है और बिल्कुल market जैसी है, आपको देख के ही समझ में आ रहा होगा। मेरी छोटी सी बेटी है जो चेक कर रही है कि ममा सेंग कैसा बनाई।